नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं Coffee With Sumeet Jain. दोस्तों, आपको मालूम है कि हमारे जो दुश्मन थे, जो देश से बाहर कहीं ना कहीं रह रहे थे, उन्हें एक एक करके कोई टपकाता जा रहा है। और ये क्या आपको लगता है कि जो भारत के दुश्मन हैं, ये क्या वही हैं जिसको हम उग्रवादी बोलते हैं, जो भारत के टुकड़े करने की बातें करते हैं, या यहाँ पर कोई ना कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की हमेशा हमें धमकियाँ देते रहते हैं? क्या यही आप बोलते हैं कि ये दुश्मन है या और भी कई दुश्मन हैं? अब मैं उसका भी खुलासा करूंगा और ये भी बताऊंगा आपको कि जो ये हमारे लोग हैं जिन्हें टपकाया जा रहा है, ये कौन लोग हैं और वो क्यों टपकाए जा रहे हैं। और इससे, इसके ऊपर बात करने से पहले आज बात करते हैं mahua moitra। भाई उसने क्या किया, पैसे लेकर हमारे देश की जो तरक्की थी उसे रोकने की कोशिश करी और उसे भी आज एक तरह से नॉट जैसे बाकी के लोगों को टपकाया जाता है वैसे इसको टपकाने की बात नहीं हो रही, लेकिन इसे लात मारकर संसद से बाहर निकाल दिया। अब इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन शुरू होगी कि इसने किससे पैसे लिए और कैसे देश का नाम खराब करने की कोशिश करी, अदानी को फंसाया और उसके स्टॉक्स को बर्बाद कर दिया। और हमारा नाम था जो कंट्री का कि यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी होती है, ये कोई भी गलत काम नहीं करते, उसके ऊपर धब्बा लगाया। और मोदी सरकार ने क्या किया, उसे पकड़ के बाहर निकाल दिया। अब इन्वेस्टिगेशन में वो भी पकड़ा जाएगा कि किससे पैसे लिए और देश के साथ कैसे इन्होंने गद्दारी करी। तो जो हुआ अच्छा हुआ, दैट मीन्स हम जो ये बाहर हमारे उग्रवादी बैठे हुए थे हमें तंग करने के लिए, उन्हें ही टपकाया नहीं जा रहा। अभी देश के अंदर भी जो गद्दार बैठे हैं उनका भी काम एक एक करके होना शुरू होगा। अभी आप देखेंगे, अभी पिक्चर शुरू हुई है, आगे आगे देखिए होता है क्या। दोस्तों, पाकिस्तान में एक और आपने देखा अभी रिसेंटली हर रोज़ न्यूज़ आती है कि एक और आतंकवादी मारा गया। हर रोज़ आप सुनते हो, ये एक दो महीने में एक न्यूज़ नहीं आती, हर रोज़ की आती है। लेकिन आपके दिमाग में कभी तो आता होगा ये कौन से लोग हैं जो भारत के जो नंबर वन जो उग्रवादी हैं, ये दुश्मन है हमारे, एक एक करके उन्हें ठिकाने पे लगाया जा रहा है। जो दहशतगर्द पाकिस्तान में छुपे हुए हैं उनको तो हमने छोड़ा नहीं, लेकिन इसके साथ साथ जो कनाडा के अंदर खालिस्तानी आतंकवादी बैठे हुए थे उन्हें भी उड़ा दिया गया। ये तो सिर्फ अमेरिका है जो क्या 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 कर रहा है, खालिस्तानी सुप्रीमो जो इतना बड़ा एक सिख लीडर है पन्नू, उसको बचा के बैठा हुआ है, नहीं तो अभी तक वो भी नर्क के दरवाजे तक पहुंच चुका होता। ये आप भी जानते हैं। अब पाकिस्तान में दशकों से जो छुपे बैठे थे मास्टरमाइंड्स, जिसमें सबसे बड़ा लीडर था उनका दाऊद, इसको जहन्नुम में पहुंचाने का पूरा प्रोग्राम बना लिया था। लेकिन हमारी ही सरकार जो तब की थी, कांग्रेस की सरकार, उन्होंने उसे बचा लिया और आज तक हम लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं दाऊद को कब उड़ाया जाएगा। और जो भारत के खतरनाक दुश्मन थे, एक एक करके ख़त्म कर किए जा रहे हैं। और ये कौन है जो भारत का इतना अच्छा मित्र है? ये कौन से लोग हैं जो अपनी जान जोखिम में डालकर इन उग्रवादियों को एक एक करके ऊपर पहुंचा रहे हैं और हमारी तमन्ना पूरी कर रहे हैं। देखिए, आपको मालूम है भारत कैसा देश रहा है। भारत एक ऐसा देश है जिसकी नीति रही है कि सहनशीलता। एक किसी ने थप्पड़ मार दिया, हम दूसरा गाल आगे कर देते थे। ये हमें बचपन से सिखाया गया है और इसी नीति के कारण जो हमारे नेता हैं वो पहले क्या करते थे कि किसी की सेना आई हमारे सामने, हम पीछे हट गए, उन्हें रोका ही नहीं और हमने आधा कश्मीर गंवा दिया। उसके बाद भाई भाई करते करते हमने तिब्बत भी गंवा दिया और चीन से लगे हुए हमारे इतनी ज़्यादा ज़मीन अड़तालीस हज़ार किलोमीटर हमने चीन को दे दी, लुटवा दी। आपको कभी आश्चर्य नहीं होता कि हम दुनिया को बोलते हैं एक ग्लोबल विलेज है, ये बोलते हैं, लेकिन हमारे देश में हमारे जो हुक्मरान हैं वो क्या करते हैं, हमारे देश में जिन्होंने हमारे इतने बड़े-बड़े जो लोग हैं, गुलशन कुमार जैसे को मार दिया किसी ने उग्रवादियों की तरह, और उसे मारने वाला आज भी यूके में बैठा हुआ है, उन्हें हम पकड़ नहीं पाए। और ये दाऊद, ये आज तक जिंदा है। पानी पाकिस्तान की जो सेना है वो उसे संरक्षण रख दे रही है और पूरा उसका जो नेटवर्क है, क्रिमिनल नेटवर्क, आज भी हमारे भारत में जो हफ्ता वसूल करते हैं उसके अंदर सक्रिय है। अब ये तो हो गया उग्रवादी। अब दूसरी तरफ आते हैं फाइनेंशियल, हमारे जो आर्थिक अपराधी हैं, विजय माल्या हो, चौकसी हो, नीरव मोदी हो, ये भाग गए ब्रिटेन में, कोई चला गया किसी और कंट्री में। ये ठीक है कि भारत में इनकी जितनी भी प्रॉपर्टीज थी वो हमने पिछले कई सालों में हमने इकट्ठी करी, बेचा और बैंकों का जो जो नुकसान ये करके गए थे उसकी भरपाई हमने काफ़ी हद तक पूरी कर ली है।
लेकिन फिर भी जो ये वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, इनके जो कानून हैं, ये हमेशा ह्यूमन राइट्स का हवाला देकर और इनके जो प्रोग्राम्स हैं, इनकी प्रतिक्रियाएँ जो हैं, नीतियाँ हैं, वो इतनी ज़्यादा टफ हैं कि ये भारत में वापस आने के लिए हमारा पूरा ज़ोर लगा हुआ है, लेकिन इनको हम लेकर नहीं आ पा रहे। अब आप ही बताइए कि जो ये देश हैं, इनको कार्रवाई करनी चाहिए थी हमारे जो ये भागे हुए भगौड़े जिनको बोलते हैं, उसकी बजाय ये भारत को आँखें दिखाते हैं। और जो ये अगर उग्रवादी हैं, उनके साथ भी ऐसा ही हाल है। कनाडा में उन्हें पूरी सपोर्ट दी जाती है, उन्हें संरक्षण दिया जाता है। और अभी आपने देखा कि हमने निज्जर को मारा और इन्होंने बोल दिया जी निज्जर हमारा एक गुरु था, गुरु था, सिख लीडर था, उसे मार दिया। ये क्यों करते हैं ऐसा? क्यों? क्योंकि पहले क्या होता था, जब भी ये आतंकी हमारे सामने कुछ करते थे, हम दूसरा गाल आगे बढ़ा देते थे। लेकिन अब ये भारत वो नहीं रहा। ये निश्चित रूप से ये नया भारत है। एक तमाचा जिसने मारा, हम पांच जोरदार थप्पड़ उसके गाल पे लगाते हैं। ये मोदी का तरीका है। और अगर हम ऐसा जवाब, मुंह तोड़ जवाब ना देते, तो बॉर्डर पर जो डेरे डाल चुकी थी चीन की सेना, उसे तंबू उखाड़ के भागना ना पड़ता। कश्मीर से हमने 370 हटाई, कश्मीर के दो राज्य बना दिए, घाटी में घाटी को अलग कर दिया, लद्दाख को अलग कर दिया, दोनों जगह पर खुशहाली लौट आई। क्या बिगाड़ लिया पाकिस्तान ने? ये डरा के रखा हुआ था सत्तर सालों से कांग्रेस ने कि भी खून की नदियां बह जाएंगी। अब आप सोच के देखिए, कुछ भी हुआ नहीं वहां पर। और हमारे जो अज्ञात कोई लोग हैं, वो क्या कर रहे हैं, भारत के अपराधियों को एक एक करके चुन चुन के उनको मारा जा रहा है। और वह भी कौन है जो मार रहा है, अच्छा ही काम कर रहा है। कांग्रेस क्या बोल रही है कि जो ये काम हो रहा है ना, गलत हो रहा है, इन्हें मारना नहीं चाहिए। ये कांग्रेस की सोनिया गांधी की स्टेटमेंट है। जब उसके पास प्रपोजल गया था ये चीज़ का कि भाई वहां पर लोगों को मारा जा रहा है, वो कहती है गलत हो रहा है। भारत ने आज तक कभी किसी के ऊपर हमला नहीं किया, लेकिन हमारे जो शत्रु हैं उनके ऊपर हमला हो रहा है, छुप के हो रहा है, बहुत बढ़िया हो रहा है। और मैं इस चीज़ के हक में हूँ, ये होना भी चाहिए। मैं उग्रवाद के साथ नहीं हूँ, उग्रवाद के अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन इन उग्रवादियों के अगेंस्ट तो डेफिनेटली हूँ। अगर इन्होंने भारत के खिलाफ आंख उठाने की कोशिश करी है तो आंख निकाल लेंगे। ये मोदी है और हम सनातनी इस चीज़ को फॉलो करते हैं, क्योंकि कृष्ण जी ने हमें बड़ी क्लियरली बोला है कि एक हाथ में तो मेरे वो क्या है, फूल है, है मोर पंख है, लेकिन दूसरे हाथ में सुदर्शन चक्र भी है।
जिसकी ज़रूरत पड़ेगी हम पहले तो फूल यूज़ करते हैं, लेकिन अगर दूसरे वाला संभलता नहीं है तो हम सुदर्शन चक्र भी चलाना जानते हैं, क्योंकि कृष्ण जी ने हमें बोला हुआ है, शस्त्र उठा और अपने धर्म का पालन कर। और हमारा धर्म ही है ये चीज़ कि हम अपने धर्म धर्म का पालन करें और अगर उसके अगेंस्ट कोई काम करता है हमारे धर्म के खिलाफ या हमारे देश के खिलाफ, तो हम छोड़ेंगे भी नहीं किसी को। और यही चीज़ हमारे अज्ञात वीर हमारे लिए कर रहे हैं। अज्ञात वीरों का नाम लेना इम्पोर्टेंट नहीं है। जो काम हो रहा है इसको एंजॉय करिए, लोगों के साथ शेयर जरूर करिए और अपनी राय ज़रूर डालिए कि आपको और जो मोदी जी काम कर रहे हैं उनमें से कौन सी चीज़ें जो अच्छी लगती हैं। लेकिन कोई ऐसी चीज़ें भी हैं जो आपको लगता है कि अभी मोदी जी को करनी चाहिए जो इन्होंने नहीं करी, और 24 के इलेक्शन से पहले पहले आप क्या चाहते हो कि मोदी जी काम करें। 24 के बाद इन्होंने क्या काम करने हैं वो हमें सबको मालूम है, लेकिन कुछ ऐसे काम हैं जो आपको लगता है कि 24 के पहले अगर मोदी जी कर लें, इन्हें वापस आने में और ज़्यादा हेल्प होएगी और भारत का भी सुधार होएगा। वो कमेंट्स में जरूर डालना। मेरा जो आपके कमेंट्स होंगे उसके हिसाब से मैं आपके लिए इसके ऊपर एक और वीडियो भी बनाने वाला हूँ। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।
Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.